नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ गुंजन। अच्छी खबरों की शुरुआत एक खुशखबरी से जो उस वक्त आई जब शनिवार रविवार के दरमियान रात आप और हम सो रहे थे। खुशखबरी ये कि भारत अब चांद के बिल्कुल करीब पहुंच गया है। आज देर रात ISRO ने दूसरी और आखिरी डिबूस्टिंग पूरी कर ली है। सच कहें तो Chandrayaan 3 ने ऐसी कामयाबी हासिल कर ली है जहां से अगला पड़ाव सिर्फ तेईस अगस्त का ही बचा है। हम आपको बता दें कि ISRO ने लैंडिंग का वक्त भी शेयर किया है। ISRO के मुताबिक तेईस अगस्त शाम छह बजकर चार मिनट पर भारतीय वैज्ञानिक Chandrayaan 3 को चांद पर लैंड कराएंगे।
चांद से बस चंद कदम की दूरी रह गई है। भारत का Chandrayaan 3 चांद से बस पच्चीस किलोमीटर की दूरी पर है और आने वाला एक एक दिन, एक एक घंटा भारत के लिए अहम होने वाला है, क्योंकि आने वाले दिनों में भारत वो इतिहास रचेगा जो पहली बार होगा। जी हां, ये पहली बार होगा जब कोई मून मिशन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करेगा। बीती रात जब आप और हम नींद के आगोश में थे, तब ISRO के वैज्ञानिकों ने वो कामयाबी हासिल की जो देश को सफलता के शिखर पर ले जाने वाली है। सुबह आंख खुली तो सबसे पहले यही खुशखबरी सुनाई दी कि ISRO के Chandrayaan 3 ने एक और बड़ा पड़ाव पार कर लिया है। उस पड़ाव का नाम है Chandrayaan 3 की दूसरी डी बूस्टिंग। Chandrayaan 3 की आज दूसरी और आखिरी डी बूस्टिंग बेहद सफल रही। Chandrayaan 3 का दूसरा और फाइनल डी बूस्टिंग ऑपरेशन शनिवार से रविवार के दरमियान रात एक बजकर पचास मिनट पर पूरा हुआ। इस ऑपरेशन के बाद लैंडर की चंद्रमा से न्यूनतम दूरी पच्चीस किलोमीटर और अधिकतम दूरी एक सौ चौंतीस किलोमीटर तक रह गई है। डी बूस्टिंग में स्पेसक्राफ्ट की स्पीड को धीमा किया जाता है।
देखिए, ये डीबूस्टिंग जो होता है या रेट्रोफायरिंग, ये करते हैं ताकि इसकी गति जो है वो कम हो जाए। वो बहुत तेज घूम रहा है तो इसके चार वो जो बूस्टर्स हैं उनको डीबूस्ट करके इसकी गति कम करना है ताकि ये नीचे आ सके और फिर फाइनली ये सॉफ्ट लैंडिंग कर सके। तो ये बहुत ही अहम और बहुत ही प्रिसिशन मूवमेंट है।
ISRO के ट्वीट के मुताबिक अब लैंडर की इंटरनल जांच होगी और जब तक लैंडिंग साइट पर सूरज नहीं निकलता तब तक इंतजार किया जाएगा। तेईस अगस्त की शाम को सबसे कम दूरी यानी पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई से सॉफ्ट लैंड कराने की कोशिश की जाएगी।
धीरे धीरे जब वो लैंड करेगा तब उसकी गति कुछ दो metre per second on the vertical plane और हॉरिजॉन्टल प्लेन पे zero point five metre per second के माध्यम से वो लैंड करेगा ताकि वो सॉफ्ट लैंडिंग कर सके। इसमें कई सीरीज ऑफ डीबूस्टिंग करने पड़ते हैं, वो देखते रहते हैं कितना स्पीड है और अंत में उस डीबूस्टिंग।
तेईस अगस्त की शाम को Chandrayaan 3 के लैंडर को पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई से चांद की सतह तक पहुंचाने में पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। यही समय सबसे क्रिटिकल होने वाला है। इसके बाद विक्रम लैंडर से रैंप के जरिए छह पहियों वाला प्रज्ञान रोवर बाहर आएगा और ISRO से कमांड मिलते ही चांद की सतह पर चलने लगेगा। इस दौरान इसके पहिए चांद की मिट्टी पर भारत के राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ और ISRO के लोगों की छाप छोड़ेंगे। जाहिर है अगर ये हो गया तो मानो हिंदुस्तान ने चांद फतह कर लिया। Bureau report, Good News Today.
Chandrayaan three mission को तीन हिस्सों में बांटा जा सकता है। पहला ये कि पृथ्वी से उसकी कक्षा तक का सफर, दूसरी पृथ्वी की कक्षा से चंद्रमा की कक्षा का सफर और तीसरा चंद्रमा की कक्षा से लैंडिंग तक का सफर। चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर आंध्र प्रदेश में श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से मिशन लॉन्च हुआ। तेईस अगस्त की शाम को ये चंद्रमा पर पहुंचेगा। चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी तीन दशमलव आठ चार लाख किलोमीटर है। चलिए बताते हैं आपको Chandrayaan 3 का चांद तक जाने का पूरा रास्ता। Chandrayaan 3 के चांद तक के जाने के रास्ते को अगर हम समझें तो L V M three rocket से Chandrayaan 3 लॉन्च हुआ। सोलह मिनट बाद रॉकेट ने चंद्रयान को पृथ्वी की कक्षा में छोड़ दिया। चौदह जुलाई से इकतीस जुलाई तक चंद्रयान पृथ्वी की अंडाकार कक्षा में ही रहा। स्पेसक्राफ्ट ने अपनी अंडाकार कक्षा का दायरा धीरे धीरे बढ़ाया, कक्षा का ट्रांसफर हुआ और एक अगस्त से पांच अगस्त तक स्पेसक्राफ्ट चंद्रमा की तरफ बढ़ा। पांच अगस्त को स्पेसक्राफ्ट चंद्रमा की कक्षा में पहुंच गया। छह अगस्त से सोलह अगस्त के बीच चार बार ऑर्बिट को घटाया गया और चंद्रयान को एक सौ तिरपन kilometre multiply by एक सौ तिरपन किलोमीटर की कक्षा में लाया गया। सत्रह अगस्त को प्रोपल्शन मॉड्यूल से लैंडर अलग हुए, जिसके बाद लैंडर सौ मल्टीप्लाई बाय तीस किलोमीटर की कक्षा में स्पीड कम करना शुरू करेगा। तेईस अगस्त का वो दिन हो सकता है जब शाम को करीब छह बजकर चार मिनट पर इसकी लैंडिंग होगी। रोवर रैंप से बाहर ये निकलेगा और अगले चौदह दिन तक प्रयोग करेगा।
इधर भारत को Chandrayaan three मिशन की सफलता के लिए बस तेईस अगस्त का इंतजार है जब लैंडिंग होनी है। एक बार फिर आपको बता दें कि ISRO ने लैंडिंग का वक्त आज शेयर किया है। तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस की शाम को छह बजकर चार मिनट पर चंद्रयान चांद की सतह पर लैंड करेगा। वहीं रूस के चांद मिशन को लेकर अपडेट आया है कि उसका मिशन मून फेल हो गया है, क्योंकि उसका लूना पच्चीस चांद पर लैंडिंग से पहले ही क्रैश कर गया। इसके पहले रूस के लूना पच्चीस में तकनीकी खराबी की खबर आई थी। रूसी स्पेस एजेंसी सही करने में जुटी थी, लेकिन अब खबर यह आई है कि लूना पच्चीस क्रैश कर गया है। भारत की पनडुब्बी I N S Vagir सात हजार किलोमीटर का सफर तय कर ऑस्ट्रेलिया पहुंच गया है। ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई भारतीय पनडुब्बी ऑस्ट्रेलिया पहुंची है। इसे भारत की प्रशांत महासागर में बढ़ती दिलचस्पी से जोड़कर देखा जा रहा है। भारतीय नौसेना के दो युद्धपोत पहले से ही इस इलाके में तैनात हैं। ये हिंदुस्तान की ताकत है जिसका नाम है I N S Vagir. देश की स्कॉर्पियन क्लास की ये पनडुब्बी I N S Vagir Mumbai से बढ़ते हुए और बिना रुके लगातार चलते हुए प्रशांत महासागर में पहुंच गई है। ये पहली बार ऑस्ट्रेलिया पहुंची है। इसी साल जनवरी में कमीशन की गई पनडुब्बी I N S Vagir ने करीब सात हजार किलोमीटर की दूरी तय करते हुए ऑस्ट्रेलिया तक अपना रास्ता बना लिया है। आपको बता दें कि ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी भारतीय पनडुब्बी ने एक ही बार में सात हजार किलोमीटर की समुद्री यात्रा तय की हो। इंडियन नेवी के मुताबिक ये पनडुब्बी अपने मिशन पर जून दो हज़ार तेईस में निकली थी, जो आज ऑस्ट्रेलिया के फ्रेमेंटल पहुंच गई है। I N S Vagir पनडुब्बी वही है जिसे भारतीय नौसेना की पांचवी कलवरी क्लास की पनडुब्बी के रूप में जाना जाता है। इसे इसी साल जनवरी में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था और मुंबई में कमीशन किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर श्रीलंका में एक बंदरगाह कॉल को छोड़कर पनडुब्बी ने कोई अन्य बंदरगाह कॉल नहीं किया है। नेवी ने यह भी बताया कि जून में अपनी ऑपरेशनल तैनाती शुरू होने के बाद I N S Vagir पनडुब्बी लगभग सात हजार किलोमीटर या चार हजार समुद्री मील से कुछ ज्यादा की दूरी तय कर चुकी है।
इसका मतलब ये है कि I N S Vagir Sri Lanka में रुकने के बाद से लगातार चल रही है और इस गति के आधार पर ये हर तीन चार दिनों में फिर से सतह पर आ जाती है, ताकि समुद्र की गहराई में फिर से डूबने से पहले कुछ घंटों के लिए अपनी बैटरी को रिचार्ज कर सके। I N S Vagir की इस तैनाती से और उसके इस तरह बिना रुके यात्रा करने से पता चलता है कि भारतीय नौसेना पूरी दुनिया में जब और जहां चाहे मिशन को अंजाम दे सकती है। ऑस्ट्रेलिया में I N S Vagir यहां के पश्चिमी तट पर रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना की यूनिट्स के साथ कई प्रैक्टिस में भाग लेगी। इधर ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर भारतीय नौसैनिक जहाज और विमान ग्यारह से इक्कीस अगस्त के बीच मालाबार अभ्यास चल रहा है और बाईस से चौबीस अगस्त के बीच ऑसिनडेक्स में पहले से ही भारतीय जहाज अपनी ताकत का प्रदर्शन करने वाले हैं। ऐसे में वागीर की तैनाती अहम है। इसकी तैनाती के दौरान पनडुब्बी रोधी अभ्यास भी निर्धारित है। इस दौरान ऑस्ट्रेलियाई नौसेना की पनडुब्बियां भारतीय नौसेना के पी एट आई विमान I N S Vagir के साथ अभ्यास करने वाले हैं। पिछले कुछ सालों में भारत ने प्रशांत महासागर में काफी तेजी से ध्यान देना शुरू कर दिया है। इस क्षेत्र में चीन और अमेरिका के साथ साथ फ्रांस और ब्रिटेन भी अपना वर्चस्व जमाने की कोशिश में लगे हैं और अब भारत भी अपना दम दिखाने पहुंच गया है। Bureau report, Good News Today. I N S Vagir Kalvari class के पहले बैच की छह पनडुब्बियों में से एक है। इसे रक्षा एक्सपर्ट साइलेंट किलर शार्क कहते हैं। ये चकमा देकर हमला करने में माहिर है। समुद्र में जब ये गोता लगाती है तो दुश्मन को इसका पता तक नहीं चलता। इसे फ्रांस की कंपनी नेवल ग्रुप के साथ मिलकर मुंबई के Mazagon Dock Ship Builders Limited ने बनाया है। आइए बताते हैं आपको इसकी खासियत क्या क्या है। I N S Vagir अपने आप में बहुत खास है। ये दुनिया के बेहतरीन सेंसर्स और टारपीडो के साथ है। इसमें पाँच सौ तैंतीस एम एम के आठ टारपीडो ट्यूब हैं जिनमें मिसाइलें लोड होती हैं। सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों से ये लैस है। विशेष अभियानों के लिए समुद्री कमांडो को लॉन्च करने की क्षमता है। एंटी सबमरीन युद्ध, खुफिया सूचना जुटाने, समुद्र में बारूदी सुरंग बिछाने और सर्विलांस के कामों में इसका इस्तेमाल होता है। समुद्र के तट पर और मध्य समुद्र दोनों जगह तैनात हो सकती है। समुद्र में सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है। इसके अलावा समुद्र की सतह पर एक बार में करीब बारह हजार किलोमीटर का सफर तय कर सकती है। समुद्र के अंदर ही, समुद्र के भीतर ये एक बार में एक हजार किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है।
करीब ज्यादा से ज्यादा तीन सौ पचास मीटर की गहराई तक ये जा सकती है। लगातार पचास दिन तक समुद्र के अंदर रह सकती है। ये बेहद खामोशी से अपने मिशन को अंजाम देती है, इसीलिए इसे साइलेंट किलर कहा जाता है। स्टील्थ तकनीक से ये लैस है, जिसके चलते रडार भी आसानी से इसे पकड़ नहीं पाते। इसकी खूबियों को देखते हुए इसे सेंट शार्क का नाम भी दिया गया है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे कुछ और खबरों के साथ। सावन के महीने में भगवान शिव की उपासना का विशेष महत्व है। सावन सोमवार के दिन भगवान शिव की उपासना करने से और उपवास का पालन करने से विशेष लाभ मिलता है। कल सावन का सोमवार है, जिस दिन शुभ संयोग बन रहे हैं। इस दिन भगवान शिव की उपासना के साथ ही नाग देवता की उपासना का भी अवसर मिलने जा रहा है, यानी भक्तों को डबल फायदा मिलने वाला है।
खास है सावन का ये सोमवार। सावन के इस सोमवार पर बन रहा है बेहद शुभ संयोग। नाग पंचमी के संयोग में मनेगा सावन का सोमवार। महादेव और नाग देवता की पूजा का मिलेगा पूरा अवसर। भक्तों को शिव कृपा का मिलेगा डबल लाभ। अधिक मास खत्म होने के बाद इक्कीस अगस्त यानी कल सावन का सोमवार पड़ रहा है। सावन के सोमवार पर व्रत रखकर शिव जी की पूजा करने से मनोवांछित फल मिल जाता है। साथ ही विवाह योग्य लड़के लड़कियों के लिए रिश्ते जल्द आने लगते हैं। इस बार अधिक मास के बाद कल आने वाला सावन का सोमवार बहुत ही खास है, क्योंकि इस दिन नाग पंचमी भी है। ऐसे में इस विशेष संयोग के चलते पूजा करने से शिव जी के साथ ही नाग देवता की भी कृपा मिल जाती है। चूंकि सावन के सोमवार पर नाग पंचमी का महासंयोग बन रहा है, तो इस खास दिन पूजा करने के लिए प्रातः काल स्नान करके भगवान शिव का स्मरण करें। पहले भगवान शिव का अभिषेक करें, भगवान शंकर को बेलपत्र और जल अर्पित करें। फिर शिव जी के गले में विराजमान नागों की पूजा करें। नागों को हल्दी, रोली, चावल और फूल अर्पित करें। इसके बाद चने, खील बताशे और कच्चा दूध अर्पित करें।
घर के मुख्य द्वार पर गोबर, गेरू या मिट्टी से सर्प की आकृति बनाकर उसकी पूजा करें। आखिर में धूप दीप से भगवान भोलेनाथ की आरती करें और प्रसाद बनाएं। पूरे दिन फलाहारी रहकर शिव जी का स्मरण करते रहें। सावन के इस सोमवार पर नागपंचमी के शुभ संयोग के अलावा शुभ नामक योग भी बन रहा है। साथ ही शुभ माना जाने वाला चित्रा नक्षत्र भी रहेगा। यानी इस सोमवार कई तरह के शुभ संयोग बन रहे हैं। अगर इन शुभ संयोग में व्रत रखकर विधिवत पूजा की जाए तो निसंदेह भगवान शिव की विशेष कृपा जरूर मिलेगी। Bureau report, Good News Today.
Bharat के अलग अलग जगहों से आए शिव भक्तों की बूढ़ा अमरनाथ यात्रा का पहला जत्था आज बूढ़ा अमरनाथ मंदिर पहुंचा, जहां यात्रियों का जोरदार स्वागत हुआ। श्रद्धालुओं ने बूढ़ा अमरनाथ शिवलिंग के दर्शन पूजन कर आशीर्वाद भी लिया। इस दौरान पूरा इलाका हर हर महादेव और बम बम बोले के जयकारों से गूंज उठा। पुंछ में अपने स्वागत सत्कार और एकता और भाईचारे की भावना से गदगद श्रद्धालु इतने भाव विभोर थे कि उन्होंने यहां बार बार आने का वादा किया।
यहाँ के मुस्लिम भाई हैं, उन्होंने भी हमें बहुत सपोर्ट किया, उन्होंने हमको बहुत हमारा अभिवादन किया। यहाँ आकर रास्ते में भी हमें बहुत अभिवादन किया और यहाँ भी संगठन के जो लोग हैं उनके साथ उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, हमको बहुत अच्छा लगा हमें।
यहाँ का जो वातावरण देखा, जम्मू कश्मीर में जो हिंदू मुस्लिम का भाईचारा है वो अभी हमें दिखाई दे रहा है कि ढोल नगाड़े के साथ हमारा पूरा स्वागत किया जा रहा है।
हमने यहाँ पे मिलजुल कर जो आपसी भाईचारे का संदेश यहाँ से दिया है, वो आप पूरे हिंदुस्तान भर में ये संदेश दिया है कि जो पूंछ का भाईचारे की मिसाल दी जाती थी, वो आज हमने यहाँ बूढ़ा अमरनाथ में देखा है, यहाँ मंडी राजपुरा में देखा है।
हमको यहाँ आने के बाद बहुत आनंद आता है आता है। सच में यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख भाई एक अच्छा भाईचारा देखने के लिए मिलता है।
वहीं सूरत में एक अनोखी पेंटिंग प्रदर्शनी लगाई गई, जिसमें लगी सभी पेंटिंग्स यहां की लाजपोर जेल में बंद कैदियों ने बनाई हैं। प्रदर्शनी में कैदियों की बनाई गई एक सौ तीस से ज्यादा पेंटिंग्स लगाई गई हैं। कैदियों द्वारा बनाई गई पेंटिंग्स बेहद खूबसूरत और अनोखी हैं। इन पेंटिंग्स के जरिए कैदियों ने कैनवास पर अपनी भावनाओं और मनोभाव को उकेरा है।
वैसे तो फोटो में नजर आ रही सूरत की लाजपोर जेल के कैदियों की पेंटिंग बिना शब्दों के ही अपनी कहानी बयां कर रही है। जो भी इन पेंटिंग्स को देख रहा है, कैदियों के मनोभावों को पूरी तरह समझ रहा है। किसी पेंटिंग में इन कैदियों का दर्द छलकता है तो किसी में अपनों के लिए चिंता दिखती है।
यही नहीं, इस पेंटिंग प्रदर्शनी में कैदियों ने महापुरुषों को भी कैनवस पर उतारा है ताकि उनके विचारों पर चल सकें। उन जैसा भले ही न बन पाए, लेकिन कम से कम बाहर निकलें तो अच्छे नागरिक तो बन ही जाएं।
मेरे अंदर की ये सोच है कि मैं उनके जैसा बनने बन तो नहीं सकता हूँ अभी, क्योंकि उनकी जो सोच है उनकी सोच को ग्रहण करना चाहता हूँ और बाहर जाकर मैं एक अच्छा नागरिक बनना चाहता हूँ।
ये एक सौ तीस पेंटिंग्स लाजपोर जेल के तिरपन कैदियों ने मिलकर बनाई है। जेल प्रशासन ने इन पेंटिंग्स को सहेजा और इनकी प्रदर्शनी लगा दी। जेल के एस पी भी कैदियों की कला को मिल रहा प्रोत्साहन देख खुश हैं।
इस एग्जीबिशन में टोटल एक सौ तीस जितने पेंटिंग्स हैं, जो इक्यावन जितने कैदियों ने ये पेंटिंग्स बनाए हैं, तो ये बिकेगी तो उस पेंटिंग्स के जो आमदनी होगी तो उससे पचास परसेंट उसके परिवार को जाएगा और पचास परसेंट कैदी वेलफेयर फंड में जाएगा। तो डेफिनेटली उसके परिवार को इतनी मदद मिलने से वो भी काफ़ी संतुष्ट होंगे।
इन कैदियों की इन पेंटिंग में कहानी के साथ आम लोगों के लिए ये संदेश भी छिपा है कि क्षणिक आवेश में उठाया गया कदम आपकी ही नहीं, आपके अपनों की जिंदगी तबाह कर सकता है। इसलिए हमेशा स्वयं पर नियंत्रण रखें, कानून को कभी भी अपने हाथों में ना लें। Bureau report, Good News Today.
Coimbatore से तीन महिलाएं निकली हैं कन्याकुमारी के सफर पर, वो भी घोड़ों पर। ये महिलाएं घुड़सवारी करते हुए अपने गांव अंथियूर से कन्याकुमारी जा रही हैं। तीनों महिलाएं महिला सशक्तिकरण का संदेश देने के लिए घुड़सवारी करते हुए कन्याकुमारी जा रही हैं। उनका कहना है कि महिलाएं किसी से कम नहीं हैं और वो सब काम कर सकती हैं जिन्हें समाज में पुरुषों से कम आंका जाता है। इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन अच्छी खबरों के लिए आप देखते रहिए good news today.